आज के इस वीडियों में हम बात करने वाले हैं रिड्स की आइपी वàcies के वारे में दोस्तो रिड्स के वारे में फोड़ा सा आपको बता देते हैं बैसिकली दोस्तो ये जो है इंडयन रेलवे की एक पार्ट है जिसमें दोस्तो वे expression क्रेट हुई है तो इसमें कैसे apply करना है और क्या important information है सारी चेज़ों डिसकस करेंगा पसंद आगा like कीज़गा चैनल पर नया है चैनल को subscribe बना मत भूलेगा चले दोस्तों start करते हैं तो शुरुआत करेंगे दोस्तों यहां पर number of post के बारे में तो दोस्तों यहां पर number of post काफी कम है लेकिन फिर भी अगर आप apply करना चाहते हैं और eligibility criteria में fully होते हैं तो आप यहां पर apply कर सकते हैं तो सबसे पहले यह जो job है दोस्तों contract basis पे है यहां पर किसी प्रका कोई भी examination नह आती है जो ministry of railway के अंतरगत आती है और यहां पर दोस्तों site engineers के लिए vacancies निकल रखी है AutoCAD operator के लिए यह जो है इसका code है दोस्तों आप इस code को ध्यान रखेगा number of vacancies के बात के लिए site engineer के लिए एक post है works के लिए दो पोस्त करके यहां पर AutoCAD operator के लिए है यहां पर जो age limit है दोस्तों उसमें 55 साल रखा गया है एक बात और बताना चाहता हूँ यहां पर जो qualification रखा गया है diploma और BTEC दोनों के लिए form को fill up कर सकते हैं लेकिन दोस्तों यहां पर experience भी requirement है और इस form की जो last date है दोस्तों 9 अगस 2024 रखी गई है चले जानते हैं क्या qualification है तो यहां पर दोस्तों अगर आप इसका notification पढ़ोगे तो यहां पर जो qualification दिया गया है उसमें जो है bachelor's degree या फिर डिप् सकते हैं अगर आपने BTEC कर रखा है तो आपको दो सार का experience चाहिए पर आपने diploma कर रखा है तो तीन सार का experience requirement है इस बात को आपको ध्यान में रखना है इसके बाद दोस्तों जो आपका experience है वो basically railway में ही होना जरूरी है railway infrastructure project में होना जरूरी है अगर आपने कर रखा है तो इसी सब्सक्राइब कर सकते हैं और डिप्लमा के लिए डिप्लमा वाले अप्लाई कर सकते हैं अब यहां पर AutoCAD जो operator वाली vacancies है इसमें जो है दोस्तों अगर बात किया जाए तो ITS certificate requirement है या फिर डिप्लमाइज रिक्वार्मेंट है दोनों में से कोई सा भी है तो आप यहां पर AutoCAD operator के लिए फिल अप कर सकते हो लेकिन दोस्तों यहां पर दो साल का experience requirement है यहां पर दोस्तों अगर बात किया जाए कि selection किस प्रकार होगा तो वीडियो की स्टाइटिंग में ने बताया यह यहां पर जो है interview के basis पे जो है selection होगा तो interview कब यहां पर रखा गया है इंतर्विव का 100% जो है यहां पर criteria रखा गया है और यहां पर जो minimum qualification दोस्तों 60% रखा गया है जिनके 60% है और जो भी qualification यहां पर फुलफर करते हैं वह यहां पर apply कर सकते हैं कितनी salary मिलेगी दोस्तों य यहां पर आपको करना है आपको अप्लाई करने के लिए उन लाइन आपको अप्लाई करना है तु यह इसका लिंक जिसका मैंने आपको लिंक दे रखा है description box पे यहाँ पे जो है vacancy number पूछा गया है तो जैसे कि बैने बताया कि कौन सी vacancy के लिए आप फिल आप करें आप अपनी vacancy number देख ले तो यहाँ पे दोस्तो 184 से start थी हलाकि यहाँ पे बहुत सारी vacancy आई है हर एक post के लिए दोस्तो अलग-अलग qualification requirement है लेकिन जिस vacancy के बारे मैं बात कर रहा हूं यह vacancy site इंजिनियर्स की है तो 184 अप्लिक 24 है यहाँ पर मान लिए आप AutoCAD operator के लिए अप्लाई करें तो यहाँ पर उसको जाएगा आराम से apply कर सकते हो यह कुछ information आई थी जो डिर्स की तरफ से आप लोग को देनी थी वीडियो कैसे ला कमेंट कर जुरू बताएं बाकि दोस्तो और फ्रेशन वेकेंसिस के चैनल को सब्सक्राइब कर लिए धेर सारी वेकेंसिस के अपडेट वीडियो अप्लोड ह है चैनल में उनको भी देख लीजिए अगर आपको लगता है कुछ डाउट है तो कमेंट भी कीजिए धन्यवाद